हेलो एवरीवन, अंकुरित मूंग तो आपने बहुत बार खाए होंगे, पर आज Chataka Rasoi में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उन्हीं अंकुरित मूंग से बनी एक बहुत ही शानदार recipe जिसका स्वाद बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ लिए हैं अंकुरित मूंग, जिन्हें मैंने पहले से तैयार करके रखा था। फ्रेंड्स, अगर आप भी इनकी recipe देखना चाहते हैं कि ये मैंने किस तरह तैयार किए हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और मैं आगे आपके लिए इसकी वीडियो ज़रूर लाऊंगी। अब ये जो हमारे मूंग हैं ये कच्चे हैं और इन्हें हम एक चॉपर में डाल देंगे। आपके पास अगर चॉपर ना हो तो आप ये काम मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर भी कर सकते हैं। तो अब हमने ये मूंग डाल दिए और इसमें हमने एक टुकड़ा हरी मिर्ची का डाल दिया है और अब हम इसमें एक मुट्ठी हमने हरा धनिया डाल दिया है और अब हम इसे चॉप करेंगे। तो अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो टेंशन मत लीजिए, मिक्सर में आप ये काम कर सकते हैं। और अब हम इसे चॉप करेंगे तो ये थोड़ा सा दरदरा हो जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ अभी। ये देखिए, चॉप करने के बाद ये अच्छी तरह से तैयार हो चुका है और अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये जो आज की recipe है ये हेल्दी तो है ही, साथ ही इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया होता है। अब इसमें मैंने डाला है बेसन और आटा। तो मैंने बहुत ही थोड़ा-थोड़ा सा बेसन आटा डाला है और इसमें नमक और हल्दी ऐड की है और कोई मसाला इसमें ऐड नहीं किया है। और इसका अब हम एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो जो हम आटा गूंथेंगे वो आटा गूंथने के लिए हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि ये जो हमारी मूंग है इसमें भी पहले से मॉइस्चर होता है, तो उसी से हमारा आटा तैयार हो जाता है। ये देखिए, मैंने बस सिर्फ और सिर्फ मूंग से ही इस आटे को तैयार किया है और थोड़ा सा ऑयल हाथ पर लेकर हम इसे चिकना कर लेंगे और सिर्फ पाँच मिनट के लिए जब तक हम इसे साइड में रख देते हैं और थोड़ी देर के बाद हम इसके नॉर्मल साइज़ के पेड़े बना लेंगे। ये देखिए, अब हम इसे बेल लेंगे। जैसे कि हम paratha बेलते हैं ना, रोटी paratha बेलते हैं, उस तरह से हमें इसे बेल लेना है। ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा मोटा ही रखना है। और नॉर्मल आपको इसको बेल कर आप किसी भी कटर या कटोरी की हेल्प से इसको राउंड शेप में कट कर लीजिए। आप चाहें तो और किसी शेप में भी इसे कट करके बना सकते हैं। अगर आपके बच्चों को आप खिलाना चाहते हैं तो डिफरेंट शेप्स के आजकल कटर मिलते हैं मार्केट में, उससे आप कट करके इसको बना सकते हैं। ये देखिए, अब हम इन्हें तवे पर डाल देंगे और थोड़ी-थोड़ी देर में हम इन्हें अलट-पलट कर सेक लेंगे।
ये देखिए, जैसे ही ये एक साइड से सिक जाए तब आप इस पर थोड़ा सा घी लगा दीजिए। घी से बनाएंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, अदरवाइज़ आप जो भी ऑयल यूज़ करते हैं उसके साथ भी इसे बना सकते हैं। ये देखिए, बस धीमी आंच पर आपको इन्हें सेकना है, क्योंकि धीमी आंच पर सेकेगा तो अंदर तक ये एकदम खस्ता बनकर तैयार होता है और ये जब तक खस्ता नहीं होता तो इसका टेस्ट नहीं आता। ये देखिए, थोड़ा सा घी हमने दूसरी साइड भी लगा दिया है और ये देखिए, धीमी आंच पर सेकने के बाद इसमें कितना अच्छा कलर आया है और ये जो साइड्स हैं इसके कितने अच्छी तरह से सिक चुके हैं। बहुत ही अच्छा नाश्ता बनकर तैयार होता है ये, इसका टेस्ट भी बिल्कुल अलग होता है फ्रेंड्स। आपने मूंग तो बहुत बार खाए होंगे, आप एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई करिएगा और आपको ये recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखिए, एकदम टेस्टी हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। अब हमने इस पर थोड़ा सा बटर और लगा दिया और दही के साथ इसे सर्व किया।